iPhone 12 यूज़र्स, स्वागत है आपका इस video में बहुत ज़्यादा वाला। iPhone 12 के यूज़र्स आपके लिए इस अपडेट में बहुत सारी खास चीज़ें नहीं आई हैं। अपडेट का जो साइज़ है, अपडेट का जो वर्जन है वो कौन सा है, इस video में जानेंगे। सो, सबसे पहले आप देख सकते हो सेटिंग्स में चलते हैं तो मैंने अपने ऑलरेडी स्क्रीनशॉट्स जो हैं कुछ कर रखे हैं, वो मैं आपको इसकी डिटेल्स बताता हूँ। मैंने अपडेट को इंस्टॉल कर लिया है। अपडेट का जो वर्जन है वो है 17.0.2 वाला। इस मैंने अपडेट को इंस्टॉल किया है 17.0.1 से। सो, अगर आप iOS 16 के ऊपर हो तो आप इस फ़ोन को बड़े आराम से अपडेट कर सकते हो। iPhone 12 ऐसा न्यूट्रल फ़ोन है जिसमें अभी तक मेरे को कोई सिंगल इशू, कोई सिंगल बग नोटिस नहीं हुआ। ओके सो एनीवे अभी आप चेकआउट कर सकते हो इस अपडेट का जो साइज़ है ना वो 302 MB का है। आईफोन 13 सीरीज़ से कंपैरिजन करूँ तो 20 MB छोटा है, आईफोन 13 में 321 MB का है। सो, अभी आप चेकआउट कर सकते हो कि इस अपडेट में जो मैंने आ, क्या क्या चीज़ें नई नोटिस की हैं वो आप देखो कि मैंने 17.1 से इंस्टॉल किया है, 17.0.1 से नहीं। सो, इस अपडेट का जो बिल्ड नंबर पहले था 329 था और बिल्ड नंबर चेंज्ड है। और यहाँ पर अवेलेबल स्पेस आप देखो 90.11 GB है। सो मैंने कुछ वीडियोस वगैरह भी रिकॉर्ड की हैं, आप चेकआउट करते हैं कि स्पेस जो है इंक्रीज़ हुई है या डिक्रीज़ हुई है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो 85.16 GB है। मैंने कुछ वीडियोस भी शूट की हैं इस फ़ोन से। सो ओवरऑल 19-20 का ही फ़र्क होगा आपके फ़ोन में भी। एक स्टोरेज स्पेस थोड़ी सी डिक्रीज़ हुई है मेरे iPhone 14PRO में और XR में और 11 में थोड़ी इंक्रीज़ हुई है। जो मॉडर्न फर्मवेयर है वो भी सेम नहीं, वो भी सेम है पुराने अपडेट से कंपेयर करें तो। सो नेटवर्क के रिगार्डिंग कोई भी चेंजेस हो गई या कोई प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपको उसका सोल्यूशन इसी Channel पर दे दूंगा। सो अगर आप Channel पर नए हो तो Subscribe करना कंसिडर करना। अब बताता हूँ कि एप्पल ने अपडेट रोल आउट क्यों किया है। जैसे कि आप जानते हो कि आईफोन ने, एप्पल वालों ने 15 सीरीज़ लॉन्च कर दी है और काफ़ी यूज़र्स आईफोन 15 बाय कर चुके हैं। और इसके बाद में उनका जो पुराना आईफोन है, let us assume मैंने आईफोन 15 बाय किया है और मेरे पास iPhone 12 था और 12 से मैं डेटा 15 में ट्रांसफ़र करूँगा तो 15 में ये जो डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है ना, ये इशू आ रहा था इसमें। तो एप्पल ने जो है ये नया अपडेट रोल आउट करके दोनों ही फ़ोन्स में ये इशू रिजॉल्व कर दिया है। अपडेट करने के बाद जब हम डेटा ट्रांसफ़र करेंगे तो इशू नहीं आएगा। स्पीड और परफॉर्मेंस की बात करूँ तो दोस्तों स्लाइटली ड्रॉप है, थोड़ी परफॉर्मेंस नंबर्स जो हैं CPU बेंचमार्क और GPU स्कोर्स जो हैं वो ड्रॉप शो कर रहे हैं। लेकिन ये मैं नंबर्स के ऊपर कभी रिलाई नहीं करता हूँ, मैं जस्ट फ़ोन की ओवरऑल डेली परफॉर्मेंस चेक करता हूँ और उसमें स्मूथनेस और लैग वगैरह स्टेटस वगैरह चेक करता हूँ। सो आपको भी फुल रिव्यू के लिए वेट करना है। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप कर सकते हो आंखें बंद करके। ये एक छोटा सा अपडेट था, सिक्योरिटी अपडेट है। इसी के साथ साथ एप्पल ने अपने इशू को भी रिजॉल्व कर दिया और एप्पल ने सिक्योरिटी अपडेट भी लॉन्च कर दिया। सो अगर आप भी अपना आईफोन शिफ्ट करना चाहते हो या फिर अपने आईफोन को सिक्योर और सिक्योर बनाना चाहते हो तो इस अपडेट को इंस्टॉल कर लो। अच्छी चीज़ है, आपको इंस्टॉलेशन में कोई इशू नहीं आएगा। तो आप time to time update install करते रहोगे, इससे आपको आईफोन की स्टोरेज स्पेस भी फ्री देखने को मिलेगी और आईफोन अप टू डेटेड रहेगा। So this was the video for iPhone 12। I hope guys आपको video पसंद आई होगी। Thanks for watching, thank you so much.